हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में हम लोग बात करने वाले आईपीएल के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है Gujarat Titans versus Kolkata Knight Riders, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच दोपहर को साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद। तो इंपॉर्टेंट मैच रहेगा, इंटरेस्टिंग मैच रहेगा, because KKR का लास्ट मैच अच्छा रहा था, गुजरात टाइटंस वैसे भी बहुत अच्छा कर रही है, तो ये मैच बहुत इंटरेस्टिंग रहने वाला है। दोनों टीमों में एक रिप्लेसमेंट प्लेयर ऐड हुए हैं, एक एक प्लेयर, उनके बारे में बात करेंगे, क्या वो लोग खेलेंगे उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। आगे बढ़ने से पहले आपको करना क्या, आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है। फाइनल टीम, Final Updates आपको Telegram Channel पे ही मिलेंगे। Telegram Channel के लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट पे मिल जाएगी, तो जरूर ज्वाइन हो जाना। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो अब थोड़ा सा हम लोग अहमदाबाद के पिच को बहुत अच्छे से समझने लगे हैं। पेसर्स प्लस बैटर्स के लिए पिचेस बहुत अच्छी होती है, स्पिनर्स के लिए उतना रोल होता नहीं है। अगर रेड सॉइल की पिच यूज हुई तो फिर स्पिनर गेम में आएंगे। जैसे कल वानखेड़े में हम लोगों ने देखा कि वो रेड सॉइल की पिच थी तो स्पिनर गेम में आए, बट अगर ब्लैक सॉइल की पिच रहेगी तो फिर पेसर्स प्लस बैटर्स दोनों के लिए ही मैच रहेगा। हाँ, रेड सॉइल की पिच है तो फिर सब मतलब पेसर्स भी न्यू बॉल के साथ अच्छा कर सकते हैं, बैटर्स रन बना सकते हैं और स्पिनर्स के लिए भी टर्न रह सकता है। तो ये नोट करके चलोगे, ठीक है। जो लास्ट मैच यहाँ पे हुआ अहमदाबाद में सीएसके वर्सेस जीटी का हुआ था, आईपीएल का फर्स्ट मैच था। सीएसके ने 178 बनाई, जीटी ने चेस कर लिया था, 182 बना दिए थे। 9 विकेट पेसर्स को मिली थी और 3 ही विकेट स्पिनर्स को मिली थी, ठीक है। उससे पहले भी अगर देखोगे तो फोर्टीन विकेट पेसर्स को, 14 विकेट स्पिनर्स को मिली है, तो उतना यहाँ पे रहा नहीं है, ठीक है। और ये जो आईपीएल के नॉकआउट नॉकआउट मैचेस भी रहे थे उस टाइम पे भी ऐसा ही कुछ आपको देखने को मिल गया था। जो टीम टॉस जीतेगी पहले बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है मोस्ट लाइकली, बट अब ये डे मैच है तो लेट्स लेट्स सी क्या डिसीजन रहेगा, because Hardik Pandya को हम लोगों ने लास्ट ईयर देखा था बैटिंग करते हुए, पहले बैटिंग करते हुए, तो इंटरेस्टिंग रहेगा, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं अब हम लोग सबसे पहले तो गुजरात टाइटंस की बात कर लेते हैं। कुछ इस तरह से इनकी टोटल 12 प्लेयर्स की टीम अब तक रही है, जिसमें इंपैक्ट प्लेयर पिछले मैच में विजय शंकर ऐड हुए थे, नंबर 5 पे आके उन्होंने परफॉर्म किया था, एज इंपैक्ट प्लेयर ऐड हुए थे, ठीक है। तो टोटल 12 प्लेयर्स इस तरीके से आप मान के चल लो। अब देखते हैं कि इस मैच में कौन इंपैक्ट प्लेयर रहेगा, बट पिछले मैच में विजय शंकर रहे थे, ठीक है। टीम बहुत सॉलिड है, बॉलिंग इनकी बहुत अच्छी लग रही है। एक player as a replacement add हुआ है, आपको पता होगा केन विलियमसन पहले मैच में इंजर्ड हो गए थे, तो उनके रिप्लेसमेंट ऐड हुए हैं दसुन शनका, ठीक है। तो उनका थोड़ा नोट करके चलना, उस बंदे में दम है। और बहुत बातें हो रही थी आईपीएल ऑक्शन में एक्चुअली किसी न किसी टीम को लेना चाहिए था, बट किसी ने लिया नहीं, बट फाइनली अभी ऐड हो चुके हैं। साई किशोर का देखना इस मैच में, अगर स्पिनर्स के लिए हेल्प रहा ना तो साई किशोर आपको प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए दिख सकते हैं। बात करते हुआ क्या दो मैचेस में, तो पहले मैच में शुभमन गिल ने 63 बनाए थे, बट सेकंड मैच में 14 रन की बढ़िया पारी खेली, बढ़िया पारी नहीं खेली, सॉरी, पहले मैच में बढ़िया पारी खेली, सेकंड मैच में कुछ खास नहीं कर पाए। रिद्धिमान शाह ने पहले मैच में 25, सेकंड मैच में 14 रन बनाए। साई सुदर्शन जो हमारे लिए गेम चेंजर रहे थे पिछले मैच में 62 not out बनाए थे, ठीक है। हार्दिक पांड्या की बात करें तो कुछ खास अब तक हार्दिक पांड्या ने किया नहीं, विकेट मिली नहीं, रन बने नहीं, ठीक है। विजय शंकर ने कैमियोस खेले 27 प्लस 29 के। डेविड मिलर का फर्स्ट मैच था, मैच विनिंग पारी फिर से खेली, 16 बॉल में 31 not out. Tewatia को पहले मैच में बैटिंग मिली थी, सेकंड मैच में बैटिंग नहीं मिली थी। तो अब तक दो मैचेस में दो जीत चुकी है गुजरात टाइटंस, जहां पे खत्म किया था लास्ट ईयर वहीं से स्टार्ट किया है।
राशिद खान दो मैच में पांच विकेट्स निकाल चुके हैं, तो again next level form. Shami दो मैच में पांच विकेट्स निकाल चुके हैं, जोसेफ दो मैच में चार विकेट्स निकाल चुके हैं, यश दयाल को दो मैच में सिर्फ एक एक ओवर मिला हुआ है, ठीक है। और जोशुआ लिटल को पहले मैच में एक विकेट मिला था, सेकंड मैच में विकेट लेस रहे, बट बॉलिंग बहुत अच्छी करी थी, ठीक है। तो वही है, अभी भी वही जीटी परफॉर्म कर रही है जो लास्ट ईयर कर रही थी, कंसिस्टेंटली अच्छा कर रहे हैं, उनके बैटर्स अच्छा कर रहे हैं, उनके बॉलर्स अच्छा कर रहे हैं। तो अगेन टफ रहेगा केकेआर के लिए इनको हरा पाना, बट वही है कि पिच कैसी रहेगी, मुझे नहीं लगता कि ये स्पिनर फ्रेंडली पिच बनाएंगे, ये पेसर फ्रेंडली पिच ही बनाएंगे, बिकॉज जो सामने टीम है ना वो स्पिनर्स पे रिलाई करती है, ठीक है। बाकी किसी के ओवरऑल स्टैट्स अगर आपको देखने, आप देख सकते हो शिवम मावी का फॉर्म अच्छा रहा था, बट खेलने का मौका अब तक मिला नहीं, माइट भी इंजरी कंसर्न है। उसके बाद अगर देखो साई किशोर आपको प्लेइंग इलेवन में खेलते हुए दिख सकते किसी ने पॉइंट पे, बहुत अच्छे लेफ्ट ऑर्थोडॉक्स में लास्ट ईयर भी ठीक किया था इन्होंने, ठीक है। उसके बाद दर्शन शनका जो ऐड हुए हैं रिसेंट फॉर्म, ऐसा कुछ खास नहीं है, बट बड़े शॉट्स लगाने के लिए जाने जाते हैं और एज अ फिनिशर अच्छे पिक रहेंगे और इनको पसंद भी है फिनिशर्स, बट मुझे लगता है खेलने का मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। बाकी पिछले मैच, पिछले सीजन के किसी के स्टैट्स आपको फिर से देखना चाहते हो तो आप लोग बिल्कुल देख सकते हो। जैसे मैथ्यू वेड हो सकता है आपको खेलते हुए दिख जाए, पिछले साल कुछ खास किया नहीं था, बट चांस कम है खेलने का। जैसे साई किशोर का देख लो, जो पिछले यहाँ पांच मैचेस खेले थे, छह विकेट निकाली थी, अगर स्पिनर्स के लिए कंडीशंस रही तो आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। ओके, बढ़ते आगे बात करते हैं अब हम लोग कोलकाता नाइट राइडर्स की। तो कुछ इस तरीके से इनके बारह प्लेयर्स रहे थे पिछले मैच में, और सुयश शर्मा खेले थे एज अ रिप्लेसमेंट प्लेयर पिछले मैच में, जिन्होंने अपना डेब्यू किया था, ठीक है, अपना डेब्यू किया। फर्स्ट क्लास क्रिकेट कोई खेला नहीं है, directly as a scouting team ने इनको फाइंड किया हुआ है, ठीक है, और इनको खेलने का मौका मिला और अपने डेब्यू पे बहुत अच्छी बॉलिंग करके दिखाई, ठीक है। कंडीशन भी वैसी थी, स्पिनर्स के लिए बहुत हेल्प था, उनको हेल्प मिला और विकेट्स निकाली, बट ये कंडीशंस अलग रहेगी। तो मुझे लगता है स्टार्ट तो नहीं करेंगे प्लेइंग इलेवन में, बट अगर जरूरत पड़ी तो एज इंपैक्ट प्लेयर आपको खेलते हुए दिखेंगे। बाकी इस तरीके से ग्यारह प्लेयर्स की टीम रहनी चाहिए। हाँ, Mandeep, there is a high chance कि इस मैच में मनदीप ड्रॉप हो जाए, there is a high chance, ठीक है। जेसन रॉय को एज अ रिप्लेसमेंट प्लेयर इन लोगों ने ऐड किया है। आ, किसका रिप्लेसमेंट प्लेयर? शकीब अल हसन के रिप्लेसमेंट प्लेयर है। क्या रॉय डायरेक्टली आपको प्लेइंग इलेवन में दिखेंगे? मुश्किल है, बिकॉज गुरबाज ने पिछले मैच में बहुत अच्छी बैटिंग करी थी, रसल ऑब्वियस पिक है, सुनील नारायण ऑब्वियस पिक है, और इनके लिए टीम साउथी भी ऑब्वियस पिक बन जाते हैं बिकॉज वो डेथ में बॉलिंग करते हैं, तो मुश्किल रहेगा जेसन रॉय का आते ही खेल पाना। हाँ, किसी पॉइंट पे गुरबाज अगर फ्लॉप जाते हैं तो फिर आपको जेसन रॉय खेलते हुए दिख सकते हैं, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग बाकी प्लेयर्स के बारे में। अगर आप देखो जेसन रॉय का नाम ऐड ऑलरेडी ऐड कर चुका हूँ, लिटन दास मुझे लगता है अवेलेबल हो जानी चाहिए, ये भी एक अच्छे पिक है, बट मेरे हिसाब से ये भी नहीं खेलेंगे, ठीक है। बढ़ते आगे बात करते हैं हम लोग हुआ क्या है अब तक दोनों मैचेस में क्या क्या। पहला मैच ये लोग हार गए थे, सेकंड मैच इन्होंने बहुत ही कंफर्टेबली जीता अगेंस्ट आरसीबी। मनदीप सिंह दोनों मैचेस में कुछ खास नहीं किया, गुरबाज ने 57 की बहुत अच्छी पारी खेली थी पिछले मैच में। राणा की बात कर दोनों मैचेस में पहले मैच में तो 24 बनाए जरूर थे, बट सेकंड मैच में सिर्फ एक रन बनाया। वेंकटेश को पहले मैच में 34 बनाए थे, सेकंड मैच में ओपन किया था, कुछ खास नहीं कर पाए। रिंकू सिंह ने क्या पारी के लिए 46 की 33 बॉल में ऑलमोस्ट, ठीक है, बहुत अच्छी पार्टनरशिप रही थी इनकी शार्दुल के साथ। रसल ने 35 बनाए थे पहले मैच में, सेकंड मैच में जीरो पे आउट हुए। अनुकूल राय एक ही मैच खेले।
सुनील नारायण को दो मैच में तीन विकेट्स मिली अब तक, ठीक है। शार्दुल की बात करें तो इनको पिछले मैच में एक विकेट मिला था, बट 68 की जबरदस्त पारी इन्होंने खेली थी 29 बॉल में। उमेश यादव को पहले मैच में एक विकेट था, सेकंड मैच में सिर्फ दो ओवर बॉलिंग करी थी। वरुण चक्रवर्ती अच्छा कमबैक किया है इन्होंने, ठीक है, इस आईपीएल में पहले मैच में एक विकेट था, बट सेकंड मैच में चार विकेट्स इन्होंने निकाली, ठीक है। टीम साउथी को पहले मैच में दो विकेट थी, सेकंड मैच में विकेट लेस रहे, सिर्फ दो ओवर बॉलिंग करी। सुयश शर्मा, इनको तीन विकेट्स मिली थी अपने डेब्यू मैच में, तो स्पिनर्स कंडीशंस थी तो चक्रवर्ती, सुयश शर्मा, सुनील नारायण, इन्होंने टोटल बारह ओवर्स डाली थी, ठीक है। और बाकी आठ ओवर्स में देखो तो शार्दुल ठाकुर, उमेश यादव, टीम साउथी, इन इन लोगों ने मिलकर बाकी के ओवर्स कंप्लीट किए थे। तो अलग लेवल पे बॉलिंग हुई थी पिछले मैच में, बट ये कंडीशंस ना उतनी स्पिनर्स फ्रेंडली होने नहीं वाली, तो देखते हैं किस तरीके से लोग परफॉर्म करने वाले, ठीक है। बाकी अगर ओवरऑल किसी प्लेयर्स के स्टैट्स देखना चाहो, जैसे जेसन रॉय के देख लो, अपने सेकंड लास्ट टी मैच में 145 रन की पारी खेल के आए हैं पाकिस्तान सुपर लीग में, ठीक है। वहाँ पे रन बनते हैं वैसे भी, तो वो ठीक है, इंडिया में खेलना एक अलग बात होती है, अलग अलग चैलेंज होता है, बट बंदे में दम है, फॉर्म जरूर इनका पिछले दो तीन सालों से खराब हुआ है, बट एक कब आके कितने रन बना जाए ना मुश्किल है के पाना। लिटन दास का फॉर्म तगड़ा रहा है, बट मेरे हिसाब से नहीं खेलने वाले, ठीक है। और कोई मुझे यहाँ से खेलता हुआ नहीं दिख रहा। मनदीप सिंह पहले दो मैचेस में खेले हैं, बट मुझे लगता है इस मैच में मोस्ट लाइकली ड्रॉप हो जाएंगे, ठीक है। पिछले मैचेस के, पिछले सीजन के स्टैट्स किसी को देखना चाहते हो, किसी को देखने हैं, बिल्कुल देख के चलो। लॉकी फर्ग्यूसन अगर फिट है तो शायद टीम साउथी को रिप्लेस कर सकते हैं, और कोई मुझे खेलता हुआ नहीं दिख रहा है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे हेड टू हेड स्टैट्स की। तो गुजरात जायंट्स, रिद्धिमान शाह का थर्टी का एवरेज बनता है केकेआर के सामने, अच्छा एवरेज, रन भी अच्छे खासे रन बनाए, ठीक है, एक हंड्रेड भी इसमें। पांड्या का सिक्सटी वन का एवरेज केकेआर के सामने, जिसमें नाइन्टी वन हाईएस्ट स्कोर ये मैच मैंने देखा भी था, हार गए थे मुंबई इंडियंस की टीम, बट मुंबई इंडियंस के लिए तो हार्दिक पांड्या खेल रहे थे, 200 प्लस रन चेस कर रहे थे, अर्ली विकेट्स गिरी थी और हार्दिक ने 91 की पारी को करीबन 34 बॉल्स में कुछ खेली थी, बढ़िया पारी थी। डेविड मिलर का 27 का एवरेज केकेआर के सामने ढाई सौ रन बनाए अब तक, टेवाटिया ने 21 के एवरेज के साथ रन बनाए हैं। विजय शंकर के सिर्फ बीस का एवरेज इनके सामने, और शुभमन गिल ने एक मैच खेला सात रन बनाए, क्योंकि पहले ये केकेआर के लिए ही खेला करते थे, पता नहीं क्यों केकेआर ने इनको छोड़ दिया। मतलब अब बेस्ट प्लेयर, फ्यूचर के बेस्ट प्लेयर को अगर आप छोड़ोगे इस एज में तो यार पता नहीं किस तरीके से इनका मैनेजमेंट था रहा था, बट हाँ उन्होंने चांस मिस किया और गुजरात ने चांस पकड़ लिया। मोस्ट विकेट में राशिद खान को 14 विकेट से केकेआर के सामने तेरह मैच में, शमी को बारह में बारह, हार्दिक को 14 में ग्यारह, यश दयाल को एक में दो और जोसेफ को एक में एक, ठीक है। अब केकेआर की ओर से ऑब्वियसली एक ही मैच खेला गुजरात के सामने, जिसमें रसल ने 48 बनाए थे, रिंकू सिंह ने 35 बनाए थे, मनदीप ने 18 बनाए थे, वेंकटेश ने 17 बनाए थे, राणा ने दो रन बनाए थे, ठीक है। मोस्ट विकेट में रसल को उस मैच में चार विकेट और टीम साउथी को तीन विकेट्स मिली थी, उमेश यादव को एक विकेट मिला था और बाकी विकेट लेस रहे थे, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं प्लेयर बैटल वेन्यू स्टैट्स की। तो अहमदाबाद का वेन्यू, ठीक है, जिसमें गुजरात की ओर से शुभमन गिल ने चार मैचेस खेले, 160 रन बनाए, 53 का एवरेज रहा है, ठीक है। मिलर ने यहाँ पे टू मैचेस में 86 रन बनाए, जिसमें 54 हाईएस्ट स्कोर रहा था। हार्दिक ने यहाँ पे टू मैचेस में 42 रन बनाए, रिद्धिमान शाह ने फिर फोर मैचेस में सिर्फ 50 रन बनाए। विजय शंकर एक मैच में 27, सुदर्शन वन मैच 22 और टेवाटिया वन मैच 15 रन।
मोस्ट विकेट में यहाँ पे शमी को फाइव मैच में फाइव विकेट्स है, राशिद खान को दो में तीन, हार्दिक को दो में तीन, जोसेफ को एक में दो विकेट्स और यश दयाल को दो में एक विकेट, ठीक है। के के आर की ओर से रसल यहाँ पे थ्री मैचेस में फिफ्टी सिक्स रन बनाए, जिसमें एक ही मैच में फोर्टी फाइव रन बना दिए थे और राणा ने दो मैचेस में सिर्फ फिफ्टीन रन बनाए, ठीक है। मोस्ट विकेट यहाँ पे सुनील नारायण को तीन मैच में चार विकेट है, शार्दुल ठाकुर को दो में दो है, वरुण चक्रवर्ती को एक विकेट है, टीम साउथी को दो में एक है और बाकी रसल को विकेट नहीं मिला यहाँ पे, उमेश को भी यहाँ पे विकेट नहीं मिला हुआ है, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते आगे बात करते हैं प्लेयर बैटल्स की, इंटरेस्टिंग रहेंगे जैसे गुरबाज, ठीक है। गुरबाज के सामने अगर देखोगे तो किसी ने भी अब तक किसी ने आउट नहीं किया हुआ है गुरबाज को। वेंकटेश अय्यर को राशिद खान एक बार आउट कर चुके हैं, ठीक है। नीतीश राणा को हार्दिक पांड्या दो बार आउट कर चुके हैं, राशिद खान एक बार आउट किए बट 66 बॉल में 75 रन दिए, ठीक है। रिंकू सिंह यश दयाल ने एक बार आउट किया था जो पिछला साल था, ठीक है। रैंडर रसल को राशिद खान तीन बार आउट कर चुके हैं, अलजारी जोसेफ दो बार आउट कर चुके हैं, सेवनटीन बॉल में थर्टी थ्री रन देके। हार्दिक ने एक बार आउट किया बट शमी के सामने फोर्टी बॉल नाइन्टी सिक्स रन एक ही बार आउट हुए, तो ये इंटरेस्टिंग रहेगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं गुजरात टाइटंस के बैटर्स की, तो शुभमन गिल, शार्दुल ठाकुर इनको दो बार आउट कर चुके हैं ट्वेंटी एट बॉल में, इंटरेस्टिंग। टीम साउथी ने दो बॉल दो बॉल में एक उनको एक बार आउट किया हुआ है। रिद्धिमान साहा सुनील नारायण तीन बार आउट कर चुके हैं, सेवेंटी टू रन देके। उमेश ने दो बार जरूर आउट किया बट एक सौ पाँच रन दिए सिक्सटी एट बॉल में। साउथी एक बार आउट कर चुके हैं, ठीक है। हार्दिक पांड्या टीम साउथी तीन बार आउट कर चुके हैं, इंटरेस्टिंग रहेगा। रसल एक बार आउट कर चुके हैं इनको और किसी ने आउट नहीं किया। सुनील नारायण के इनके सुनील नारायण के सामने इनके स्टार्ट भी बहुत अच्छे हैं। विजय शंकर रसल एक बार आउट कर चुके हैं, सुनील नारायण इनको एक बार आउट कर चुके हैं। टेवाटिया को चक्रवर्ती दो बार आउट कर चुके हैं, रसल एक बार आउट कर चुके हैं, शार्दुल ठाकुर भी एक बार आउट कर चुके हैं। डेविड मिलर रसल ने इनको टोटल चार बार आउट किया, बहुत इंटरेस्टिंग रहेगा। उमेश यादव टोटल दो बार आउट कर चुके हैं, तो इनका थोड़ा सा नोट करके चलना, ओके। सो दोस्तों बात करते हैं एक्सचेंज 22 की और हम लोग सबसे पहले बात करेंगे गिव अवे की, ठीक है। तो चलते हैं जीटी वर्सेस कोलकाता वाले मैच में और देखते हैं कि मल्टीबैगर में आपको प्रेडिक्ट करना है कि इस लिस्ट में जो लिस्टेड प्लेयर्स है इसमें से सबसे ज़्यादा पॉइंट्स इस मैच में कौन सा प्लेयर देगा, आपको ये प्रेडिक्ट करना है। कमेंट सेक्शन में आपको जाना है, उस प्लेयर का नाम डालना है, आपको आपके फैंटेसी एक्सचेंज 22 का सॉरी एक्सचेंज 22 का फैंटेसी नेम भी ऐड करनी है। जो एप्लीकेशन एक्सचेंज 22 उसका फैंटेसी नेम होता है वो आपको ऐड करना है कमेंट सेक्शन में, और फिर आपको हमारे चैनल का नाम भी ऐड कर देना है, हैशटैग और at the rate fantasy eleven circle, ठीक है। ये आपको प्रोसेस फॉलो करनी है, आपको लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, वीडियो को पूरा देखना है। अगर आप सही प्रेडिक्ट कर जाते हो तो आपको पैसे मिल जाएंगे, तो बिल्कुल मिस मत करो, जल्दी से प्रेडिक्ट करो, ठीक है। पल चलते प्रीमियम में तो Andre Russell is there, Shardul is there, Rashid Khan is there, Gurbaz is there and Shubman Gill. Shubman Gill का रिटर्न बिल्कुल भी नहीं, ये सारी पब्लिक शुभमन गिल पे इन्वेस्ट कर रही है। इसमें थोड़ा सा रसल सोच सकते हो, 14 का रिटर्न है, ट्राई कर सकते हो। बाकी Shubman Gill is a safe option, ठीक है। बात करते हैं बाय सेल की, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, पिछले मैच में मैंने रिंकू सिंह को बाय करने का सजेस्ट किया था, मैं आपको फिर से सजेस्ट करूंगा at twenty six is a not bad choice. Rinku Singh को आप एक्चुअल में बाय कर सकते हो। सुनील नारायण को क्या सेल कर सकते हैं, डेफिनेटली सुनील नारायण को थोड़ा सा आप सेल कर सकते हो, थर्टी टू में ज़्यादा मत करना, थोड़ा बहुत आप सेल कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा Russell is there, Varun Chakravarthy, Venkatesh Iyer, Mohammed Shami, ठीक है, ये प्लेयर्स जो मैंने आपको बताया उनको आप लोग बाय सेल कर सकते हो। बाकी मैं आपको टॉस के बाद सजेस्ट करूंगा कि किसे हम लोग ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास ये एप्लीकेशन नहीं है, आप भैया लेट हो चुके हो, ठीक है, इससे ज़्यादा लेट नहीं होना चाहते हो तो जल्दी से डाउनलोड कर लो। One of the best application है। जब Telegram Channel पे जाओगे ना आपको रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। कंसिस्टेंटली यहाँ पे यूजर्स अच्छा कर रहे हैं और बहुत सारा पैसा कमा रहे हैं, because आपको यहाँ पे ग्यारह प्लेयर्स की टीम नहीं बनानी, एक और दो प्लेयर पे पैसा लगाओ और ईजिली जीत जाओ, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन के फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिलेगी इस एप्लीकेशन की, जल्दी से डाउनलोड करो, खेलना स्टार्ट करो। सो, दोस्तों जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो, आठ प्लेयर्स हम लोग हमारे टीम में पिक कर चुके हैं, ये आठ प्लेयर्स टीम में रहेंगे ही रहेंगे। स्मॉल लीग की टीम की मैं बात कर रहा हूँ। और तीन प्लेयर्स हमें पिक करना है, तो सबसे पहले हम लोग विकेट कीपर पिक करेंगे, because wicket keeper में गुरबाज और शाह है, दोनों में से कोई एक हमें लेना है, ठीक है। अब शाह के सामने थोड़ी सी स्पिन बॉलिंग अच्छी रहेगी, गुरबाज गुरबाज के सामने पेस बॉलिंग अच्छी रहेगी, ठीक है। शाह थोड़े हिट और मिस टाइप प्लेयर है, बट दोनों में मैं एक्चुअली कंफ्यूज हूँ। For I am going with Wriddhiman Saha, but Gurbaz is a better option, safe option. Batting section में ये दोनों इंपॉर्टेंट बैटर्स में ले चुका हूँ। राणा की जगह आप चाहो मिलर ले सकते हो, आप चाहो साई सुदर्शन ले सकते हो, आप चाहो रिंकू सिंह ले सकते हो, वेंकटेश अय्यर ले सकते हो, it's up to you. Venkatesh Iyer, Rinku Singh both are very good game changers for this match, ठीक है, सॉलिड गेम चेंजर्स। और जेसन रॉय खेल जाएंगे तो ऑब्वियसली फिर हम लोग उनको लेने की सोचेंगे, बट उनका फॉर्म उतना अच्छा है नहीं, बट स्टिल इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। मिलर को लेना चाहो बिल्कुल ले सकते हो, कोई डाउट नहीं, मैं रितेश राणा के साथ हूँ इस मैच में, ठीक है। चलते ऑलराउंडर सेक्शन में, जहाँ पे तीन ऑलराउंडर्स में ले चुका हूँ। राहुल तेवतिया एज ऑलराउंडर नहीं खेल रहे, एज अ बैटर खेल रहे हैं। विजय शंकर भी एज अ बैटर खेल रहे हैं, इन दोनों को जल्दी से बैटिंग सेक्शन में शिफ्ट कर देना चाहिए। दसुन शनका मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे, ओडियन स्मिथ के भी चांसेस कम है खेलने के। बॉलिंग सेक्शन में ये तीन इंपॉर्टेंट बॉलर्स में ले चुका हूँ। अब इसके अलावा देखो बहुत अच्छे ऑप्शन है, जैसे अल्जारी जोसेफ है, वरुण चक्रवर्ती, टीम साउथ। एक्चुअली मैं तीन के बारे में भी इस पॉइंट पे सोच रहा हूँ, इन तीनों में से दो ले सकते हैं, इन तीनों में से एक ले सकते हो, इट्स अप टू यू. पहला पिक तो मैं अल्जारी जोसेफ को ले रहा हूँ, ठीक है, तो ये मैंने ले लिया। अब बचता है फाइनल प्लेयर जो मैं लेना है, या तो अगर आप एक्स्ट्रा बैटर ले लो अगर लेना चाहते हो तो, या तो फिर आप यहाँ पे एक्स्ट्रा बॉलर ले लो, वरुण ले लो या फिर टीम साउथी ले लो। डे मैच है तो स्पिनर्स के लिए डेफिनेटली टर्न हो सकता है, बट मुझे नहीं लगता कि ये लोग उतना टर्न फ्रेंडली पिच बनाएंगे, स्पिनर फ्रेंडली पिच बनाएंगे, तो वो एक थोड़ा सा लॉजिक रहेगा। बट टीम साउथी और बैटिंग सेक्शन में कोई एक्स्ट्रा बैटर, इन दोनों में से कोई एक मैं अभी इस पॉइंट पे सोच रहा हूँ कि किसे लिया जा सकता है और कौन अच्छा पिक रह सकता है इस मैच में, ठीक है। For now I am going with Sai Sudharsan. Again थोड़ा सा मुझे सुनील नारायण और वरुण चक्रवर्ती का डर जरूर रहेगा साई सुदर्शन के लिए, बट हाँ अगर पिच कंडीशंस अगर पेसर्स के लिए फ्रेंडली है तो मैं साई सुदर्शन को ड्रॉप करके टीम साउथी को ले लूंगा। आई ले ही लेते यार, छोड़ो साई सुदर्शन को, टीम साउथी को ले लेते और कुछ इस तरीके से ग्यारह प्लेयर्स की टीम बना लेते हैं। अब इसमें कुछ प्लेयर्स मिस हो गए, जैसे सुयश शर्मा, जित जोशा लिटल, उमेश यादव, ये बहुत अच्छे पिक्स रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए, जिनको आप लोग डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की, तो again Hardik Pandya very good option, Shubman Gill again very good option, Rashid Khan again very good option and Andre Russell is there. तो इन तीनों में से कोई एक वीसी कर सकते हो। कैप्टनसी तो जाएगी हार्दिक पांड्या को, but vice captain Shubman Gill, Andre Russell, Rashid Khan, इन तीनों में मैं एक्चुअली सोच रहा हूँ। रसल बॉलिंग नहीं कर रहे, पिछले दोनों मैचेस में रसल ने एक भी ओवर डाला नहीं है, तो यह कंसर्न रहेगा। गिल थोड़ा सा हिट और मिस से सामने थोड़ा सा स्पिनर फ्रेंडली अटैक है, उनके सामने थोड़ा सा स्ट्रगल कर जाते हैं बैटर्स, तो वो नोट करके चलनी है। तो फिर राशिद खान, बट सामने लेफ्ट हैंड बैटर्स थोड़े से ज़्यादा है, तो लेट्स सी किस तरीके से राशिद खान बॉलिंग करेंगे। For now captaincy going for Hardik Pandya, vice captaincy I am going with Shubman Gill. बाकी देखते टॉस के टाइम पे अगर पता चलता है कि रसल बॉलिंग करेंगे इस मैच में तो मैं रसल को वाइस कैप्टनसी दे दूंगा। बाकी तो हम लोग भाई फाइनल जो भी डिसाइड होगा, और ये फाइनल टीम नहीं है, Telegram Channel पे आपको फाइनल टीम मिलती है, तो आप Telegram Channel पे आ जाओ। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन के फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिलेगी, जहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हो। ग्रैंड लीग की अगर हम लोग बात करें ना तो अगेन वही है, तो ग्रैंड लीग में अल्जारी जोसेफ जैसे पेसर्स को कैप्टन कर सकते हो, और फिर या इस मैच में ना बैटर्स पे मेनली थोड़ा फोकस कर सकते हो, अच्छी बैटिंग विकेट रहनी चाहिए जहाँ पे रन आपको बनते हुए दिखने चाहिए, तो ये थोड़ा नोट करके चलना। बाकी Telegram Channel पे आ जाओ और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो। Thank you so much guys for watching.